साहस सरुकार कीव और खार कीव में ताबर तोड हमले चारी युक्रेन पर लगतार हमले कर रहा रूस बड़ी खबर सामने आ रही है इस वक्त की रूसी विमानों ने रियाहाईशी इलाकों में गिराए बॉम खार कीव के रियाहाईशी इलाकों में गिराए गए बॉम कीव और खार कीव में ताबर तोड हमले चारी यूक्रेन की राज़ानी कीव में लगतार धमाके जपर रिजिया न्यूक्लियर प्लांट का रूस में क्या परिक्ष है केट सौन के टीवी टावर पर भी रूस का कब्जा यूक्रेन की राज़ानी कीव में लगतार धमाके जैपो रिजिया न्यूक्लियर प्लांट पर रूस का कबजा खेर सौन के टीवी टावर पर भी रूस दिखिया कबजा बड़ी खबर सामने आ रही है यूक्रेन की राज़ानी कीव में लगतार धमाके जैपो रिजिया म्यूक्लियर प्लांट पर रूस का कब्जा से खेड सौन के टीवी टावर पर भी रूस का कब्जा बड़ी ख़बर सामने आ रही है दो जगा कब्जा जमाली है रूस ने रूस के हमले पे मारे का इस सैनिक जलेंस्की का बयाना है सामने कीव की तरफ बढ़ रहे है रूसी सैनिक कीव पर रूसी सैनिकों की बंबारी रूस के हमले में मारे का इस सैनिक जलेंस्की का बयाना आया सामने कीव की तरफ बढ़ रहे है रूसी सैनिक कीव पर रूसी सैनिकों की बंबारी यूक्रेइन की राजधानी कीव में लगतार धमाके जैपो रिजियन यूक्लियर प्लांट पर रूस का कबजा खेट सौन के टीवी टावर पर भी रूस का हमला रूस और यूक्रेइन के बीच महा यूद बड़ी ख़बर सामने आ रही है इमारते खंडहर में तबदील हर तरफ सिर्फ तबाही ही तबाही रूस और यूक्रेइन के बीच महा यूद बड़ी ख़बर सामने आ रही है इमारते खंडहर में तबदील यूक्रेइन की इमारते खंडहर में तबदील बड़ी ख़बर सामने आ रही है हर तरफ सिर्फ तबाही ही तबाही चाइनी हीव पे रूस की एर स्ट्राइक एर स्ट्राइक में 47 लोगों की गई जान रूस का अब तक का सबसे बड़ा हवाई हमला बड़ी खबर साब ने आ रही है चाइनी हीव में रूस की एर स्ट्राइक एर स्ट्राइक में 47 लोगों की गई जान रूस का अब तक का सबसे बड़ा हवाई हमला UNGA में यूक्रेइन संकट पर आपात बैठक बड़ी ख़बर सामने आ रही है अमारी का स्ट्रिंगर मिसाइल देगा यूक्रेइन की तरफ से आई यह बयान UNGA में यूक्रेइन संकट पर आपात बैठक अमारी का स्ट्रिंगर मिसाइल देगा यूक्रेइन का आया बयान रूस की बड़ी कारिवाई इस वक्त की बड़ी ख़बर सामने आ रही है रूस ने यूक्रेइन का वार्शिप नष्ट किया समुद्र में समाया यूक्रेइन का वार्शिप रूस की बड़ी कारिवाई आया सामने इस वक्त की बड़ी ख़बर सामने आ रही है रूस ने यूक्रेइन का वार्शिप किया नष्ट समुद्र में समाया यूक्रेइन का वार्शिप रोस की बड़ी कारेवाई आई सामने रोस ने यूक्रेन का वॉर्श्ःप किया नष्ट समुर्द्र में समया यूक्रेन का वॉर्श्ःप तस्वीरे आप देख सकते हैं इस तरहा से एक खंडर में तबदील होता नजर आ रहा है यूक्रेन लगतार रूस द्वारा हमले किये जा रहे हैं जहाँ सोड़ी सामान इस्तिती की तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं पहली तस्वीर में और वही हमलों के बाद की तस्वीरे आप दूसरी तस्वीर में देख सकते हैं इस तरह से भयावय इस्तिती है लगतार तबाही का मनजर देखने को मिल रहा है 47 लोगों की जान गवाने की खबर में सामने आई है दो हमलों की तस्वीरम आपको दिखा रहे हैं इमारते खंडहर में तब्दील हो गई हैं दो तस्वीरम आपको दिखा रहे हैं यह लगतार आसमान से आफ़त बरस रही है जिसका सीधा असर इमारतों पे देखने को मिल रहा है लोग जान गवाके दो देशों के वर्चस विकी लड़ाई में लोग अपनी जान गवाते नजर आ रहे हैं खूबसूरत सा एक देश जो की अब खंड़ार में तबदील होता नजर आ रहा है अलग लग राज्जियों में अलग अलग जगा पर लगतार बंबारी हो रही है हमले हो रहे हैं खंडर में तब्दील होती नजर आ रही है इमारते हर तरफ सिर्फ तबाही ही तबाही दिख रही है खंडर में तब्दील होती नजर आ रही है इमारते लगदार बंबर साय जा रहे है रूस और यूक्रेन के बीच महां युद्ध जारी है जिसमें आम नागरिक पिस रहे हैं यूकरेन के सडकोपे जहां टैंक नजर आ रहे है युद्ध साजो समान नजर आ रहा है तो वही दूसरी तरफ खंडर की तस्वीर अमा को दिखा रहे कितना नुकसान हुआ है कीव खार कीव में सबसे ज़ादो नुकसान बताया जा रहा है लगातार हमले हो रहे कीव और खार कीव में खार कीव में 300 भारती अभी भी मौझूद M.E.A के तरफ से जानकारी मिली है भारतीयों को निकालने की कूशिश तेज M.E.A की तरफ से जानकारी आई सामने भारतीयों को सुरक्षित निकालना प्रात मिली है M.E.A ने कहा जंग के चलते रेस्क्यू में आ रही दिक्कत है M.E.A की तरफ से जानकारी सामने आई खार कीव में 300 भारती अभी मौझूद M.E.A के तरफ से जो हन्त कारी है, भारतियों को निकालने के गोशिच तेज, M.E.A के तरफ से आया बयान, भारतियों को सुरक्षित निकालना प्रात्वित्ता, M.E.A के तरफ से बयाना है सामने, जग के चलते हैं, M.E.A के तरफ से बयाना है सामने, कि भार्तियों को सुरक्षित निकालना हमारी प्राथ मिक्ताय मिए ने कहा जंके चलते रिस्क्यू करनी आ रही परिशानिया पर लगतार हमले कर रहा रूस रूसी विमानों ने रहाइशी इलाकों मिग्राए बॉप खार्कीव के रहाइशी इलाकों मिग्राए गए बॉप कीव और खार्कीव में तावर तोड़ हमले जारी उप्रेन पर लगतार हमले कर रहा रूस रूसी विवानों ने रिहाइशी इलाकों में गिराए पौँ खारकीव के रिहाइशी इलाकों में गिराए गए पौँ कीव और खारकीव में ताबर तोड हमले चारी रूस और यूकरीन की जंग न्यूकलियर वार और विश्र युद्ध की ओर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है वहीं यूरोप के सबसे बड़े न्यूकलियर प्लांट पर बंबारी करने के बाद रूसी सेना ने उसे अपने कबजे में भी ले लिया है और ये युद्ध अब और अधिक गहराता ज़ा रहा है देखें प्राइम टीवी की एक खास रिपोर्ट रूस और यूकरेन के बीच जारी युद्ध विस्फोटक हो चुका है यूरोप के सबसे बड़े न्यूक्लियर प्लान पर बंबारी करने के बाद रूसी सेना ने उसे अब अपने कबजे में भी ले लिया है रूसी सेना के इस कारवाई ने पूरी दुनिया को चिंता में डाल दिया है परमाड़ युद्ध का खत्रा पहले ही बना हुआ था पुतिन भी इशारों में बड़ी चेताफ़ी दे चुके है उस बीच सकारवाई ने अब कई तरह के सवाल खड़े कर दिये है बता दें कि कुछ समय पहले ही रूसी सेना की तरफ से कीरसॉन के नुक्रियर प्लांट पर भारी बंबारी की गई थी उस वज़े से वहाँ पर आँग लगी और रियक्टर्स पर खत्रा मन रहाया यूक्रेन के मताबिक रियक्टर्स को सुरक्षित कर दिया गया है और आग बुझाने का काम लगातार किया जा रहा है लेकिन इस बीच अब रूसी सेना ने उस पूरे प्लांट पर ही अपना कबजा जमा लिया है रूस के लिए ये सबसे बड़ी कामयाबी मानी जा रही है यूरोप के इस सबसे बड़े प्लान पर कबजा कर उसने यूक्रेशन को बड़े संकट में डाल दिया है एक तरफ अब रूस के तरफ से पूरे यूक्रेन में ब्लैक आउट किया जा सकता है तो वहीं दूसरी तरफ उसके उर्ज़त संसादिरों पर कबजा भी अब जमाय जा सकता है प्राइम टीवी के लिए आर्दे दिवारी की रिपोर्ट तो लगतार युद्ध के परिस्तिती बनी हुई है और लगतार न्यूक्लियर के हमले के चेतावनी भी दी जा रही है लेकिन इस बीच क्या होगा इस सब के बीच जो ये परिणाम सामने आएगा वो कितना खतरनाक होगा क्योंकि इन युद्ध के वर्चस्व के युद्ध में आम जंता कहीं न कहीं पिस्ती नजर आ रही है वह इस बीच बड़ी खबर सामने आ रही है की और खारकीव में ताबर तोड हमले चारी रूसी मीडिया के हवाले से बड़ी ख़बर सामने आ रही है यूक्रेण छोड़कर पोलैंड पहुचे जलन्सकी जंग के बीच पहुचे पोलैंड बड़ी ख़बर सामने आ रही है युद्द के बीच से रूसी मीडिया के हवाले से ये बड़ी ख़बर सामने आ रही है यूक्रेन छोड़ कर पोलैंड पहुंचे जलेंस्की जंग के बीच पहुंचे पोलैंड रूसी मीडिया के हवाले से ये बड़ी ख़बर सामने आ रही है जोहां एक तरह को देख संकट से जूज रहा है यूक्रेइन के नागरिक इस वक्त युद्ध के परिस्तिती में खुद को बचाने की जद्दो जहत कर रहे हैं तो वही जंग के बीच पोलेंड बहुच गए है रास्पती जलेंसकी तो तस्वीर आप देख सकते हैं भयाव है लोगों की ज़ान जा रही है लगतार इस युद्ध में और इस युद्ध के परिस्तिती में पोलेंड जलेगा है जलेंसकी इस वक्त की बड़ी और सबसे बड़ी ख़बर सामने आ रही है जहाँ परिस्तिती काबू में आने का नाम नहीं ले रही है पूरी दुनिया की नजर इसे युद्ध पर है और लगातार कई प्रतिबंध भी लगा दिये गए है इस युद्ध की वज़े से रूस पे लेकिन रूस लगातार इस बात की मांग कर रहा है कि इस बात की शोटी द थियार है वो यूक्रेन उन्हें खत्म करेगा तबा करेगा ताकि भविश में कभी भी यूक्रेन रूस पर कोई हमला ना कर सके अगतार आजमान से आफ़त बरस रही है युद्ध की इस घडी में कई लोग अपनी जान गवा चुके हैं और अभी भी कई भारतियों कि बात करें तो भी अभी फसे हुए हैं. लेकिन कहीं न कहीं आम जनता भारतिय नागरिक, विदैशी नागरिक, सभी इस वक्त जो फसे हुए हैं युकरेन में डर के साहे में जी रहे हैं. इस बॉर रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही तमाम देश-दुनिया की खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी